Coffee Par Kurukshetra शो में मेहमानों द्वारा व्यक्त की गई राय और कमेंट्स उनके निजी विचार हैं। मेहमानों की राय को IndiaTV या शो के होस्ट की राय न मानी जाए। IndiaTV का मकसद किसी भी व्यक्ति या वर्ग की भावना को ठेस पहुंचाना नहीं है।
नमस्कार, बहुत स्वागत भी आप सभी का। आप देख रहे हैं आपका प्रोग्राम Coffee Par Kurukshetra. मैं हूं सौरभ शर्मा, रोज की तरीके से आपके साथ वो प्रोग्राम जहां बातें करते हैं हम बिल्कुल खुल्लम खुल्ला, कुछ आपसे छुपाते नहीं हैं। हरियाणा में कांग्रेस पार्टी की हार के लिए जिम्मेदार कौन? इस सवाल का जवाब ढूंढना तो पार्टी को ही है, लेकिन जवाब आएगा इसकी कोई गारंटी नहीं है। हालांकि पार्टी ने एक कमेटी इस काम के लिए बना दी है। राहुल गांधी आ, क्या वाकई में इस सवाल का उत्तर जानना भी चाहते हैं, यह भी एक सवाल है। ऐसा इसीलिए क्योंकि कांग्रेस को नजदीक से जानने वाले और कांग्रेस के शुभचिंतक वो ये सवाल उठा रहे हैं कि बार बार कांग्रेस पार्टी उन्हीं घोड़ों पर क्यों दाव लगा रही है जो एक नहीं कई रेस उसे हरा चुके हैं। उन्हीं लोगों को प्रभारी बनाया जाएगा, वही लोग जाकर के ऑब्जर्वर बनेंगे, उन्हीं के ऊपर जिम्मेदारी भी होगी ये देखने की कि लोग, नेता लोग आपस में लड़ रहे हैं तो उनको, उनकी सुलह कराई जाए, और इनमें से वो कोई काम नहीं करेंगे। ये तो एक बात। दूसरा, क्या कांग्रेस पार्टी कुछ ऐसे लोगों से घिर गई है जिनका ना तो कोई जनाधार है और ना वो जनता की नब्ज समझते हैं, लेकिन उनका प्रोजेक्शन कुछ इस किस्म का है या उनका ऑरा कुछ, कुछ इस किस्म का है कि उस पर कांग्रेस पार्टी की लीडरशिप भी फंस जाती है और फिर अपना नुकसान करा बैठती है। तीसरी बात, कांग्रेस पार्टी का कोर पक्का वोट अगर वो भी कांग्रेस पार्टी से दूर चला जाए तो फिर तो कोई गंभीर समस्या है, और वो हरियाणा के चुनाव में हुआ। इन्हीं सारे विषयों पर हम लोग आज बात करेंगे। हमारे साथ आज इस प्रोग्राम में हमारे स्पेशल गेस्ट हैं तहसीन पूनावाला साहब, जिनको आप रोज सुनते हैं उनके व्यूज टीवी पर, और वैसे एक पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं, लेकिन कांग्रेस पार्टी के शुभचिंतक में इतना तो कह सकता हूं ना आपको, वो कांग्रेस पार्टी के शुभचिंतक भी,
बिल्कुल। ये होस्ट ने बिल्कुल दोस्त की तरह सही कहा, इसके लिए होस्ट जिम्मेदारी ले सकते हैं।
इसकी जिम्मेदारी मेरी। प्रदीप सिंह जी हमारे साथ हैं। सर बहुत स्वागत। शांतनु गुप्ता जी प्रोग्राम में। शांतनु जी बहुत स्वागत आपका। आप मुझे हरियाणा की कांग्रेस पार्टी की हार से कुछ निराश, कुछ उदास, कुछ दुखी, कुछ नाराज, चारों लगे। सहमत? ठीक बात है ये?
जी बिल्कुल सही,
तो किस बात ने आपको सबसे ज्यादा दुख पहुंचाया?
क्योंकि हरियाणा का चुनाव सौरभ भाई कांग्रेस को जीतना चाहिए था। हरियाणा में डबल नहीं, मैं कहूँगा चार बार एंटी इनकम्बेंसी थी। सेंट्रल गवर्नमेंट, यूनियन गवर्नमेंट के खिलाफ भी थी किसान कानूनों को लेकर, और डबल एंटी इनकम्बेंसी जो सरकार थी स्टेट गवर्नमेंट के खिलाफ, राज्य की सरकार थी। और वहाँ की गवर्नेंस इतनी खराब थी, हरियाणा की स्टेट गवर्नमेंट की गवर्नेंस इतनी खराब थी कि ये कांग्रेस को ये चुनाव एटलीस्ट 60-65 सीट्स कांग्रेस को जीतना चाहिए था, लेकिन इतना बुरा मिसमैनेजमेंट, टिकट डिस्ट्रीब्यूशन से लेके मिसमैनेजमेंट, और ये एक ये एक यकीन था कि हम तो जीत ही सकते, क्या होगा, 65 सीट्स आएगी, 55 आएगी। इस इस कारण की वजह से कांग्रेस चुनाव हारी है।
जो आप पिन पॉइंट करने के लिए तैयार हैं किसी व्यक्ति के ऊपर ये इल्जाम?
नहीं, व्यक्ति विशेष नहीं, देखो संगठन होती है। राहुल जी ने एक माहौल बनाया था हरियाणा में भारत जोड़ो यात्रा के बाद पांच पांच सीटें हो गई थी, क्योंकि पिछली बार 2019 में बीजेपी 10 सीटें जीती थी हरियाणा के अंदर लोकसभा में, तो फाइव फाइव हो गया। यहां तक कि गुरुग्राम जैसे एरिया में भी राज बब्बर जी ने एक टफ फाइट दिया राव इंद्रजीत सिंह जी को। एक माहौल बन गया था, एक माहौल था खट्टर जी को निकालने के बाद कि कांग्रेस की सरकार आ रही है, ब्यूरोक्रेट्स में माहौल था, आम पब्लिक में माहौल था, मीडिया में माहौल था। इसके बाद ये क्या बदल गया? दो या तीन चीजें। जिन लोगों को राहुल जी ने भेजा दिल, आ, दिल्ली से हरियाणा के अंदर, भाजपा ने धर्मेंद्र प्रधान जी को भेजा, जिसने कांग्रेस ने जिनको भेजा, उन्होंने कांग्रेस को ने जिनको भी भेजा, जिनको भी भेजा, दिल्ली में कांग्रेस आज जीरो पे, आज जीरो पे कांग्रेस।
किनको भेजा? तो बाबरिया जी को, दीपक बाबरिया जी को भेजा और अशोक गहलोत को भेजा।
पंद्रह साल शीला जी मुख्यमंत्री थी, आज जीरो पे कांग्रेस।
दीपक बाबरिया दिल्ली के भी प्रभारी थे।
और और नहीं नहीं, आपको
आप मत लीजिए नाम, कोई बात
तो वो तो ये तो इतना फैक्ट तहसीन, ये तो इतनी फैक्चुअल बात है, सबको पता है ना, इसको छुपा के क्या कर लेंगे।
जो नाम लेना है ले लीजिए। नहीं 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 नहीं, शांत सही शांतनु भाई, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, आपने तो आपकी किताब में मेरे से फोटो भी खिंचवा दिया, लेकिन लेकिन मैं कह रहा हूँ जो भी नाम है, कांग्रेस जीरो पे आ गई।
ओके चलिए,
पंजाब में वो लोग इन्वॉल्व थे, वहां पे हार गए कांग्रेस चुनाव, अब वही लोग हरियाणा में गए। अच्छा, मुझे इससे कोई, आप आप प्रभारी हो, आप इंचार्ज हो, आप आप देख रहे हो किसको सीट मिल रही, टिकट मिल रही, टिकट डिस्ट्रीब्यूशन के मामले में कितने ऐसे टिकटें थे जो लॉयल कार्यकर्ताओं को नहीं मिले? आपके पूर्व पीसीसी प्रेसिडेंट को नहीं मिला, एनएसयूआई प्रेसिडेंट को नहीं मिला, किसी बाहर वाले को मिल गया।
किसकी जिम्मेदारी थी ये सब देखना?
तो वही ऑर्गेनाइजेशन में जो भी है, ऑर्गेनाइजेशनल जनरल सेक्रेटरी से लेकर बाकी सब जो भी वहां पे इंचार्ज थे,
ऑर्गेनाइजेशनल जनरल सेक्रेटरी केसी वेणुगोपाल साहब,
वहां से लेकर सबकी जिम्मेदारी, क्योंकि राहुल जी ने माहौल बना दिया।
जिम्मेदारी वहीं से शुरू होती है, राहुल जी से शुरू नहीं होती।
नहीं नहीं, राहुल जी माहौल बनाते, मोदी जी माहौल बनाते। देखिए, राहुल जी और मोदी जी एक एक्स फैक्टर है, वो एक एक परसेंटेज ऑफ वोट ला सकते हैं, एक एक्स वोट ला सकते हैं। एक जो वोट कांग्रेस का नहीं है, भाजपा का नहीं, वो मोदी जी की तरफ आकर्षित होता, राहुल जी की तरफ आकर्षित आकर्षित होता। लेकिन बेस ऑर्गेनाइजेशन तो होना चाहिए ना। I can be the icing on the cake, cake तो होना चाहिए आइसिंग के लिए।
hmm
अगर केक ही ना हो, केक ही ये लोग खा रहे,
कौन खा गया? कौन
कौन खा गया?
अभी जो जो टिकट बांट रहे हो खा गए केक, वो केक ही नहीं, राहुल जी बेचारे आइसिंग कर रहे, केक ही नहीं।
खा गया केक? टिकट तो कह रहे, टिकट तो कह रहे हुड्डा साहब ने बांटे सारे।
अब देखिए, उसमें हुड्डा साहब को मैं किसी पे पर्सनली नहीं कहूंगा, अगर मैं मुख्यमंत्री का दावेदार हूं, जो हुड्डा साहब थे, मैं चाहूंगा मेरे लॉयलिस्ट को टिकट मिले, कोई और चाहेगा उनके लॉयलिस्ट को मिले, उसमें कोई गलत नहीं। पॉलिटिशियंस तो यही चाहेंगे ना।
नब्बे में से सत्तर आप एक आदमी की दिए गए, अब लोगों को टिकट देंगे।
तो वो कौन कौन अलाउ कर रहा? सेंट्रल कमेटी में कौन था, टिकट डिस्ट्रीब्यूशन के इंचार्ज कौन थे, उनको देखना चाहिए कि बैलेंस हो। और देखिए, एक चीज मैं आपको स्पष्ट रूप से कहता हूं, कांग्रेस के कोर वोटर, शांतनु जी आपको ये बात अच्छी लगे नहीं सर, आपने कांग्रेस को जिंदगी भर कवर किया, आप पॉलिटिक्स, आप आपने जितनी मेरी उम्र में आपने उतना पॉलिटिक्स कवर किया है सर। देखिए, कांग्रेस के कोर वोटर्स है दलित हमारे फेलो सिटीजन और मुस्लिम फेलो सिटीजन, ये कांग्रेस के कोर वोटर्स है, बेस वोटर्स है। अगर आप दलित लीडरशिप को इग्नोर करोगे तो कैसे होगा? दलित वोटर्स और मुस्लिम वोटर्स कांग्रेस के कोर वोटर्स है, आप उनको इग्नोर ही नहीं कर सकते।
अब दलित लीडरशिप को आपने इग्नोर कर दिया वहां
अरे हम तो सब सहमत हैं आपकी बातों से, सिवाय इसके कि इसके लिए जिम्मेदार कौन है, जिम्मेदारी किसकी सर ये सारी बातों की?
मुझे रहजनों से गिला नहीं, तेरी रहबरी का सवाल है।
सवाल है।
वाह।
तो रहबरी किसकी थी? देखिए, टीम हार जाए, एक खिलाड़ी ने खराब खेला, गलत शॉट खेल दिया, गलत गेंद फेंक दी, ये सब सही बातें हैं, लेकिन अल्टीमेटली जीतता है तो कैप्टन कंधे पर उठाया जाता है, हारता है तो जिम्मेदारी उसकी आती है।
बिल्कुल।
तो बीजेपी के 303 से 240 आ गई तो ये नहीं कह सकते कि मोदी जी की कोई जिम्मेदारी नहीं है, बाकी लोगों ने सब गड़बड़ कर दिया, उन्होंने सब ठीक किया। और जब 303 आई थी तो सब उन्होंने ठीक किया था, बाकी लोगों का कोई योगदान नहीं। ये ये आर्गुमेंट नहीं चलता है। कहीं ना कहीं आपको तय करना पड़ेगा कि कहां पर जाकर जिम्मेदारी अल्टीमेटली ठहरती है। मैं ये मानता हूं कि और सेक्रेटरी ऑर्गेनाइजेशन और दूसरे जो जनरल सेक्रेटरीज हैं उन लोगों ने गड़बड़ की, लेकिन अगर वो लोग बार बार गड़बड़ कर रहे हैं और आप बार बार उन पर भरोसा कर रहे हैं तो फिर सवाल आप पर भी उठेगा।
जो इनका पॉइंट है,
एक बार जिम्मेदारी दे, किसी से भी गलती हो सकती है, कोई जानबूझ के अपनी पार्टी को हराना नहीं चाहता है, लेकिन इसका मतलब है उनकी बेसिक समझ में कहीं समस्या है कि जो समस्याएं हैं और वो क्या है और उनका निदान कैसे होना चाहिए, ये उनको समझ में नहीं आ रहा है।
हम्म हम्म
तो या तो उनको सुधारने की कोशिश कीजिए या बदल दीजिए।
अब अगर मंच पर
इसमें एक चीज मैं कहना चाहता हूं, मैं आपसे इत्तेफाक रखता हूं इस बात पर, लेकिन आप देखिए धर्मेंद्र प्रधान जी का रोल और जो भी दिल्ली से गए थे व्यक्ति, उनका आप रोल देखिए। सत्रह कांग्रेस के कैंडिडेट्स जो रिबेल थे खड़े रहे, उनका वोट अगर आप गिने कांग्रेस के वोट के साथ तो सत्रह सीटें कांग्रेस जीत जाती है। अब मैंने ये नहीं कहा सत्रह के सत्रह कैंडिडेट्स बैठ जाएंगे, लेकिन अगर चार या पांच भी बैठ जाते तो कांग्रेस चुनाव जीत जाती, सिर्फ चार या पांच। अब ये तो राहुल जी की जिम्मेदारी नहीं है। आप राहुल जी से फोन करवा सकते हो, आप मोदी जी से फोन करवा सकते हो। धर्मेंद्र प्रधान जी ने रिबेल्स को बिठाया। मैं आपको बता रहा हूं, मैं हरियाणा में दो तीन जगहों पर गया, दो तीन गांव में जब मैं जा रहा था, क्रॉस कर रहा था, वहां पे धर्मेंद्र प्रधान जी की काम कर रहे थे, वहां पर थे मौजूद। हमारे कितने लोगों ने फाइव स्टार होटल छोड़ा, ये देखना होगा। राहुल जी ने तो मेहनत की, मोदी जी ने भी मेहनत की, मोदी सर इतना मेहनत कर सकते हैं, राहुल सर उतना कर सकते हैं। उसके बाद फाइव स्टार होटल के बाहर भी तो आना होगा, वो तो इनका काम है ना, वो तो इनका काम है।
हाँ।
धर्मेंद्र प्रधान जी भी, भी रहोगे फाइव स्टार फोर स्टार होटल में, मैं उसकी, लेकिन गांव में मैंने देखा है उनको, मैंने देखा है, वो थे वहां पे, उनका उनका कार्यक्रम चलता, जाके कार्यकर्ता से मिले, बूथ लेवल वर्कर से मिले, जो भी मिले, आरएसएस संगठन के वहां पे जो इंचार्ज हो गए उनसे मिले, बातचीत की, वहां पे कोई इन्फ्लुएंशियल फैमिली होगी उनसे जाकर मिला होगा। ये तो काम किया ना धर्मेंद्र प्रधान जी ने।
बिल्कुल।
आपके लोगों ने किया वो काम, उन्होंने होटल छोड़ा। ये आपको ये जो रिपोर्ट मंगा है उसमें देखिए, उनका जीपीएस में आ जाएगा।
अब भाई अगर अगर रा, राहुल गांधी जी को अपनी रैली में हुड्डा साहब का और शैलजा जी के हाथ मिलवाने पड़ रहे हैं तो ये उनके आपने उनके ऊपर छोड़ रखा था ये काम कि वो रैली करेंगे तब इन दोनों की दोस्ती कराएँगे, इससे पहले बाकी लोग वहाँ क्या कर रहे थे?
पब्लिक के लिए मिलवाने पड़े। बिल्कुल। देखिए, हम लोग कॉर्पोरेट में भी कहते हैं जब एस्केलेशन आपके सीईओ तक पहुंच जाए, टॉप तक पहुंच जाए, मतलब नीचे बहुत मामला ख़राब है ना। जैसे हम लोग, हम कांग्रेस प्रवक्ताओं से मिलते रहते हैं जब भी हम डिबेट पे जाते हैं, जब भी होते हैं तो एक दो नाम आते हैं, मुझे तो नाम लेने में कोई दिक्कत नहीं, जयराम रमेश, के सी वेणुगोपाल। अब इससे इतनी दिक्कतें हैं लोगों को, हर व्यक्ति को अलग अलग लेवल की दिक्कतें हैं कि ये ये गेट कीपर हैं, राहुल जी से नहीं मिलने देते, आप इनके थ्रू बात नहीं पहुंचा सकते। आप ही के डिबेट पर कैप्टन यादव जी आए थे, वो कह रहे थे मैं इतना बड़ा हूँ, मैं इंदिरा गांधी से सबसे साथ काम करा, मैं मैं मिल, मिल भी नहीं सकता। मेरे यहाँ राहुल जी की रैली लगाई गई, फिर बाद में मना कर दिया गया, रोड शो लगाया गया, पता ही नहीं लगा, कहा टेंटेटिव प्रोग्राम है। मैं ओबीसी का लीडर हूँ, लेकिन ओबीसी ओबीसी की बात तो होती है, लेकिन ओबीसी को टिकट नहीं, मेरे कहने से किसी को टिकट भी नहीं मिलता। तो अगर आपके दिखाने के दांत अलग होंगे और ये होंगे तो फिर तो ये जैसे तहसीन वाले होगा ही। और वहाँ धर्मेंद्र प्रधान जमीन जमीन पे जा रहे हैं, वो प्रभारी का काम है।
लेकिन तहसीन नहीं, लेकिन तहसीन ये कह रहे हैं कि राहुल गांधी जिम्मेदार नहीं है सबके लिए, उनसे उनके नीचे बाकी लोग जिम्मेदार।
देखो वो तो तहसीन नहीं बोल पाएंगे, वो तहसीन नहीं बोल पाएंगे, तहसीन नहीं बोल पाएंगे वो।
नहीं नहीं, अल्टीमेटली देखिए, अल्टीमेटली कांग्रेस पार्टी हारी है, अल्टीमेटली कांग्रेस पार्टी हारी है। बट यही लोग अगर बार बार इस तरह का काम करेंगे तो फिर वहां पे सवाल तो पूछे।
क्या मजबूरी है कि ये लोग बार बार भेजे जाते हैं फिर?
वही तो फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट में देखना होगा कि क्यों वो लोग बार बार जा रहे हैं और क्यों ये लोग, क्या ये इनकॉम्पिटेंट है, क्या उनको जमीनी हकीकत समझ में नहीं आती, या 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 ये
नहीं नहीं, आप ऐसे आपको बता दूं, हो सकता है यही लोग फैक्ट फाइंडिंग टीम में हो।
वही है, मेरा कातिल, मेरा कातिल ही मेरा मुंसिफ है, क्या मेरे हक में फैसला करेगा? वही होगा, मेरा कातिल ही मेरा मुंसिफ है, यही होगा सर, मैं बता रहा हूं आपको।
हम्म
आप दिल्ली देखिए, शीला दीक्षित जी पंद्रह साल मुख्यमंत्री थे, हम जीरो पे आ गए, हम जीरो पे आ गए सर।
लेकिन सौरभ भाई, लेकिन ये ये देखो, ये तो कमेंट्री लेकिन राहुल गांधी पे है ना। अगर आप अपने सैनिक नहीं चुन पा रहे हैं, आप अपने सिपा सालार नहीं चुन पा रहे हैं, तो कमेंट्री उस पर है, है ना।
बिल्कुल बिल्कुल ठीक बात है।
अगर आपके
और दिल्ली दिल्ली की बात कर रहे हैं, पंद्रह साल सक्सेसफुल चीफ मिनिस्टर, दिल्ली में आज जो काम दिखाई दे रहा है सब उनके समय का किया हुआ। 2015 के चुनाव में आपने चुनाव से बाहर कर दिया उनको, कैंपेन नहीं करने दिया। तो अब इस, इसका फैसला तो जो है किसी वेणुगोपाल या उसके नीचे के स्तर के किसी संगठन के व्यक्ति ने नहीं लिया होगा, और अगर उसने लिया तो फिर तो उसको उल्टा लटका देना चाहिए था कि भाई हमारी सबसे सक्सेसफुल चीफ मिनिस्टर पंद्रह साल ये असम के चीफ मिनिस्टर रहे तरुण गोगोई, या फिर जो है शीला दीक्षित रही।
हम्म हम्म शीला जी, हम्म
अच्छा, ये पीसी चाको साहब, मैं उनका नाम ले रहा हूं, शीला जी, जी के निधन के पहले कैसा लेटर लिखा था उन्होंने उनको, और, और वही पीसी चाको साहब आज का है एनसीपी में, वो आपके साथ रहे भी नहीं, तो कब तक? अच्छा, अशोक तंवर जी, क्या जरूरत थी उनको लाने की, क्या वैल्यू था? मैं जेन्युइनली पूछ रहा हूं। देखिए, बहुत लोगों ने कांग्रेस को छोड़ा है, ज्योतिरादित्य जी ने छोड़ा है, आरपीएन सिंह जी ने छोड़ा है, बहुत लोगों ने कांग्रेस को छोड़ा है। कभी किसी ने सोनिया जी को अटैक नहीं किया है। ये तो आप भी कवर पॉलिटिक्स कवर करते हैं। सोनिया जी का एक स्तर है, एक स्मृति जी ने किया था अटैक, उसका बहुत फीडबैक आया, बीजेपी वाले ने भी कहा कि नहीं होना चाहिए। नोबडी सोनिया जी को कोई अटैक नहीं करता, वाजपेयी जी को कोई अटैक नहीं करता। एक उनका एक स्तर है पॉलिटिक्स के अंदर, एक डिग्निटी है सोनिया जी की। अशोक तंवर जी ने, मैंने IndiaTV पर उनको मैंने कन्फ्रंट किया था, 2019 की बात है, सोनिया जी को उन्होंने अटैक किया था टिकट डिस्ट्रीब्यूशन में, 2019 की बात है, शायद अक्टूबर की बात है, मुझे याद नहीं।
और वो उन्होंने राहुल गांधी की रैली में ज्वाइन की कांग्रेस।
रॉयल और क्या जरूरत थी उनको लेने की? सोनिया जी को अटैक करने के बाद वो खुद की पार्टी शुरू किया, आम आदमी पार्टी में गए कि और पार्टी में गए, जेजेपी
अरे
तृणमूल में गए, हाँ।
बीजेपी तृणमूल में गए, बीजेपी में गए, फिर
तो ये तो कम से कम राहुल जी को ये फैसला उनका होगा, उनकी उनकी रैली में ज्वाइन कराया जा रहा है उनके मंच पर।
नहीं, लेकिन आप शुरू कीजिए वहां से। जब अशोक तंवर की पिटाई हुई दिल्ली में रैली में, जो राहुल गांधी के समर्थन में थी, और भूपेंद्र सिंह हुड्डा के लोगों ने पिटाई की, मतलब उन, उनका उनका उनकी फोटो छपी जो लहूलुहान दिखाया गया, और उसके बाद भूपेंद्र सिंह हुड्डा से कोई सवाल, मतलब कम से कम सार्वजनिक रूप से तो ऐसा कुछ नहीं आया कि पूछा गया।
हाँ। हम्म।
आपका दलित नेता जो अच्छा नेता था, जनाधार वाला नेता था, उसके साथ ये हुआ। kumari selja, आपने पीसीसी प्रेसिडेंट बनाया, उनको कमेटी नहीं बना दी, बनाने दी हुड्डा जी ने।
बिल्कुल।
किरण चौधरी, kumari selja और रणदीप सुरजेवाला, ये तीन की तिकड़ी अलग है पार्टी में। ये बच्चे बच्चे को मालूम है, हरियाणा में भी बाहर भी।
हम्म।
तो इतने साल, पांच साल उसको रोकने के लिए क्या किया आपने
और kumari selja ऑन रिकॉर्ड कह रही है कि मेरी कब बात हुई हुड्डा साहब से मुझे याद ही नहीं है,
मुझे याद नहीं है।
बताइए?
आखिरी बार मेरी कब बात हुई, तो ये हालत है पार्टी के अंदर।
तो, तो फिर जो इंचार्ज थे, जो दिल्ली से आए थे हरियाणा में, वो बात करवा देते, वो मीटिंग बुला लेते, वो कम से कम आपके जैसे प्रोग्राम में कॉफी पिलाकर बातचीत करवा
तो वो किसके खास हैं बाबरिया साहब?
नहीं, वो जिनके खास किसी का नहीं होना चाहिए। देखिए, एक ये ने एक चीज हमें सोचना होगा, Congress unlike other political parties, मैं भाजपा को इससे बाहर गिनता हूं क्योंकि भाजपा एक पारिवारिक पार्टी नहीं है, अन, दूसरे पॉलिटिकल पार्टीज को छोड़ दीजिए, आरजेडी, एनसीपी, शिवसेना, जो भी टीएमसी, ये सारे पारिवारिक पार्टीज है।
खास है तभी बार बार उनको दी जा रही है ना जिम्मेदारी।
Congress contrary to the perception एक पारिवारिक पार्टी नहीं है। कांग्रेस देश की पार्टी और गांधी परिवार उसका ट्रस्टीज है। कांग्रेस देश की पार्टी है और देश की पार्टी के साथ अगर ये हो रहा है तो कहीं ना कहीं बुरा लगता है।
ठीक है,
अब हम हरियाणा हार गए, शिवसेना उद्धव ठाकरे जी ग्रुप, जिसका ना कोई बेस, जिसका ना कोई नाम, जिसका ना कोई सिंबल, जिसकी वजह से सरकार गई संजय राउत जी रोज IndiaTV पर कोई स्टेटमेंट देती जिसकी वजह से हमारी सरकार चली गई, वो कांग्रेस को कह रहे, वो कांग्रेस के बारे में कह रहे संजय राउत जी, अरे सरकार आपकी वजह से गई है और आप मुख्यमंत्री होते हुए, उद्धव सर मुख्यमंत्री होते हुए उनके नाक के नीचे से उनकी पुलिस ने उनके विधायकों को दूसरे स्टेट में ले गए, उनको पता नहीं।
वो कांग्रेस को अटैक कर रहे हैं।
आपने उनको लिया ना, जो लोग आपको जिंदगी भर आपको गाली देते रहे उन्हीं के साथ उनको चीफ मिनिस्टर आपने बनाया ना।
चीफ मिनिस्टर बनाया, वो सरकार लेकर आए।
और आज वो वापस चीफ मिनिस्टर बनना चाहते हैं। क्यों कांग्रेस का, अगर अगर मैं चाहता हूं एज अ कांग्रेस वोटर, मेरा वोट पुणे के अंदर है, अगर मैं चाहता हूं कि कांग्रेस का चीफ मिनिस्टर बने, या तो नाना पटोले जी बने या बाला साहेब थोरात बने, और नाना पटोले एक ओबीसी लीडर या बाला साहेब थोरात बने, जो भी कांग्रेस के एक लीडर बने, इसमें गलत क्या है?
तो ये तो आपको पता होना चाहिए था, इसी इसी मुद्दे को लेकर तो वो अलग हुए बीजेपी से
ये तो, ये तो
वो तो भाजपा से सरकार ही उन्होंने सेलेक्ट करे
कि आप कैसे मुख्यमंत्री, आपके आपने नहीं, उस समय भी 105 सीटें थी बीजेपी की और इन, इनकी जो है छप्पन सीटें थी, तब भी मुख्यमंत्री बनना चाहते थे।
उन, उनकी तो शर्त और डिमांड ही एक है। हम्म
तो ये ये वो तो पहले से कह रहे हैं कि इस आधार पर होना ही नहीं चाहिए फैसला कि किसके ज्यादा एमएलए हैं, बस
तो किस आधार पे होना चाहिए?
बस क्योंकि उन्होंने कह दिया
पहले से घोषणा कर दीजिए।
ठीक
हम ही हम ही होंगे,
हाँ
है, मैं ये भी मान लेता हूं।
क्योंकि बाला साहब ठाकरे ने कहा था
चलो,
हाँ।
भाजपा की सरकार सेंटर में और महाराष्ट्र में मुख्यमंत्री, ये उनका स्टैंडर्ड स्टेटमेंट है।
आदरणीय बाला साहेब ठाकरे के प्रति मेरे बहुत आदर, आदरणीय बाला साहेब ठाकरे के प्रति मेरे बहुत, मैं उनको बहुत रिस्पेक्ट करता हूं, हम सब करते हैं उनको रिस्पेक्ट। लेकिन उद्धव जी उनके बेटे जब चीफ मिनिस्टर थे, मैं दोबारा से कह रहा हूं, उनके नाक के नीचे उनकी पुलिस ने उनके विधायकों को गुजरात छोड़कर आई।
लेकिन वैसे आप जो
उन्होंने उन्होंने ADG law and order, ADG CID को पूछा क्या हो रहा है, पूछा उन्होंने।
हम्म
रोज संजय राउत आके कोई स्टेटमेंट दे देता, एक दिन कंगना जी के अगेंस्ट, एक दिन किसी और के अगेंस्ट। क्या मतलब था इन चीजों का? हम किस चीज में, हम किस दिशा में जा रहे थे? क्या जरूरत थी इन चीजों की?
आई कमान फिर
ये बताएंगे, दो तस्वीरें लगी,
नहीं देखिए, खड़गे जी और राहुल जी हर चीज में इन्वॉल्व नहीं हो सकते, बट अगर
ये छोटी
किस चीज में इन्वॉल्व है फिर?
बट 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 जो
छोटी चीजें हैं, हरियाणा चुनाव, महाराष्ट्र चुनाव, छोटी छोटी चीजें, इसमें क्या इन्वॉल्व होंगे वो?
आप कह रहे हो हरियाणा के लिए मत पूछो राहुल गांधी जी को, फिर क्यों ना पूछो भाई?
नहीं नहीं बट नहीं नहीं बट जो बाकी
छोटी चीज।
एक आदमी, ये मैंडेट किसने दिया भूपेंद्र हुड्डा को कि 90 में से 70 टिकट आपके मर्जी के बटेंगे, आप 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 हर जगह ये ये प्रचार होगा कि आप मुख्यमंत्री बन रहे हो, ये किसने दिया उनको मैंडेट?
के बाकी के लोग हैं, अब जो टिकट कमेटी के इंचार्ज थे, मैं नहीं जानता कौन था, लेकिन जो भी इंचार्ज थे उनसे ये सवाल पूछना चाहिए। हुड्डा साहब तो मांगेंगे टिकट, अजय यादव जी आपके शो में कल थे, वे भी मांगेंगे टिकट, आ, kumari selja जी भी मांगेगी, सुरजेवाला जी भी मांगेंगे, वो ठीक है।
हाँ हम्म हाँ, kumari selja को, kumari selja को टिकट नहीं मिले, सुरजेवाला को टिकट नहीं मिले, कैप्टन अजय यादव को टिकट नहीं मिले, तो ये तो राहुल जी को पता होगा ना, वो लोग तो खुल के कह रहे थे।
तो तो बैलेंस करना चाहिए ना, तो बैलेंस करना चाहिए ना। और खास करते दलित लीडरशिप को आपको बैलेंस, दलित और ओबीसी लीडरशिप को बैलेंस करना ही होगा और मुसलमान लीडरशिप को आगे करना ही होगा। आज अब आप देखिए शांतनु भाई, आप इस बात से इत्तेफाक रखोगे, संजय राउत जी अटैक कर रहे हैं कांग्रेस को,
हम्म हम्म। पूरा लेख छपाया सामना में कल छप,
पूरा लेख आज छपा, आ, कल छपा सामना में, सॉरी, जो उनको सीटें मिली शिवसेना उद्धव ठाकरे ग्रुप को, वो तो कांग्रेस का कोर वोटर मिला है ना, मुसलमान ने वोट दिया शिवसेना को, मैं हंड्रेड परसेंट कह रहा हूं, क्योंकि जो मराठी मानुस का वोट है वो माननीय एकनाथ शिंदे जी के साथ है, जो कोर हिंदुत्व का वोट है वो बीजेपी के साथ चला गया।
नहीं वो तो पता ही है, उसमें कहने की बात ही क्या है।
तो कांग्रेस का जो वोटर है उन्होंने शिवसेना को वोट दिया।
नहीं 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 तो फिर शिव उद्धव ठाकरे हैं क्यों आपके साथ फिर?
क्यों आपके साथ?
सब उनके पास वोट ही नहीं है।
वो अब वो नहीं, ये नहीं, वो उनका उनका मुंबई में, कोंकण रीजन में, थाने रीजन में होल्ड एक गुडविल है और बाला साहेब ठाकरे जी का आशीर्वाद
प्लेस होल्डर है बस बस।
मुंबई मुंबई में भी जो सीटें जीते हैं कांग्रेस की वजह से जीते हैं।
चाहिए, उसमें आशीर्वाद चाहिए। बिल्कुल जीते कांग्रेस की। मैं आपको कह रहा हूं, हमारे मुसलमान भाइयों ने, हमारे दलित भाइयों ने, जो कांग्रेस का कोर वोट है उन्होंने उनको वोट दिया है, कोर वोट मिला है उनको।
हम्म।
जहां सीधी
और, और
क्या बोला था?
लड़ाई हुई,
हरियाणा के अंदर भी आप मुसलमान वोट एरियाज
क्या बोला था
जहां
में देखो, सर्ज मिला है कांग्रेस को।
संजय सं,
शिंदे और ठाकरे की सीधी लड़ाई हुई है वहां वहां जो है एकनाथ शिंदे की परफॉर्मेंस बेहतर है, सक्सेस रेट।
सक्सेस रेट ज़्यादा है, सक्सेस रेट शिंदे जी का।
भाई संजय निरुपम ने पार्टी छोड़ते हुए क्या बोला? कांग्रेस पार्टी ने घुटने टेक दिए उद्धव ठाकरे के सामने, ये बोला था, ये शब्द थे उनके। केसी वेणुगोपाल जी के लिए क्या बोला था कि भाई बोलते दिल्ली में सुनवाई नहीं है, राहुल जी तक हम पहुंच नहीं सकते, प्रियंका जी तक हम पहुंच नहीं सकते, केसी वेणुगोपाल जी को हिंदी आती नहीं, हमें उनकी अंग्रेजी समझ आती नहीं, किससे बात करें? है ये पोजीशन, ये, ये सिचुएशन है पार्टी में कि नहीं?
नहीं, ये मैं व्यक्तिगत नहीं जानता किसको कौन सी भाषा आती है नहीं आती, ये मैं जानता नहीं।
भाषा में because
और संजय निरुपम जी को इंग्लिश बिल्कुल
तहसीन तहसीन तहसीन
वो जन
आती है, ये मैं आपको कह सकता हूँ।
तहसीन पता तो आपको सब है।
उनको इंग्लिश बहुत अच्छी आती है, मैं आपको हंड्रेड परसेंट कह सकता हूँ, हंड्रेड परसेंट कह सकता हूँ कि उनको इंग्लिश बहुत अच्छी तरह।
नहीं नहीं उनको तो आती है, वो कह रहे हैं मुझे उनकी उनकी इंग्लिश समझ में नहीं आती है।
उनकी स्टाइल की।
नहीं, संजय निरुपम जी वैसे बड़े लीडर है, मुझे पूरा यकीन है कि उनको हर चीज़ समझ में आती है, लेकिन बात व्यक्तिगत नहीं है।
अरे
बात क्या है कि कहीं ना कहीं इसको रोकना होगा और पार्टी को देखनी होगी, पार्टी को देखना होगा इस चीज को।
ये योगेंद्र यादव जी को ने पता है क्या कहा था इलेक्शन में? उन्होंने एक रैली में कहा था, देखिए राहुल जी की रैली में कहा था शायद, तीन ही विकल्प हैं, तीन, हाँ, या तो कांग्रेस
आंधी आंधी आंधी, हाँ क्या कहते हो? आंधी, सुनामी,
नहीं नहीं, हवा,
की हवा चल रही है,
हवा, आंधी, सुनामी।
आंधी, सुनामी,
या आंधी चल रही है, या सुनामी चल रही है।
लेकिन सही कहा उन्होंने, वो दूसरे साइड से आई थी, वो सुनामी आई, उसे कांग्रेस को
और और और
दिशा भ्रम हो गया था उनको।
सही कहा। हाँ, दिशा भ्रम हो गया।
और कैप्टन यादव ने कहा कि योगेंद्र यादव एनजीओ वाले मिल सकते हैं जाके राहुल गांधी से, हम नहीं मिल सकते, लेकिन
कहते कि हाँ ये एनजीओ वाले लोग बड़ी आसानी से मिल लेते हैं राहुल गांधी से।
मिल लेते हैं, उनको जयराम जी मिला देते हैं, हम नहीं मिल सकते। हम पिछले पचास साल से मेरा परिवार कांग्रेस की राजनीति कर रहा है।
कांग्रेस एक पॉलिटिकल पार्टी है और उसको कभी ये नहीं भूलना चाहिए। और देखिए, मैं दोबारा से कह रहा हूँ, मैं कांग्रेस का वोटर हूँ, मैं अपने पैसे से पूना जाता हूँ, अगर मैं दिल्ली में था क्योंकि उस टाइम पे इलेक्शन कैंपेन था, जाकर फ्लाई करते मैंने कांग्रेस को वोट करते आया, क्योंकि मेरी कमिटमेंट्स होती स्टूडियोज में, जाकर वोट करते आया हूँ। कांग्रेस को ये याद रखना चाहिए कि एक पॉलिटिकल पार्टी है, एनजीओ नहीं। ये जितने भी इर्द गिर्द ये जितने भी फ्रॉड है, कभी कोई किस
ये योगेंद्र यादव जी
आ
नहीं नहीं, मैं
को
रहे आ रहे आ
योगेंद्र यादव
फ्रॉड बोलना, ये
रहे आ
जी की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं मैं
लेकिन बड़ी बात है, ये
रहे आ रहे
ओवरऑल कह रहा हूँ,
बड़ी बात है,
आ रहे आ रहे आ रहे
मैं ओवरऑल कह रहा हूँ, मैं ओवरऑल कह रहा हूँ, जितने भी ये, जितने भी नहीं नहीं जितने भी ये दुग्गल साहब जैसे बैठे हुए, एक दिन कभी कोई किसान नेता होता है, एक दिन कोई आरटीआई एक्टिविस्ट होता है, आज सुना है कोई क्लाइमेट एक्टिविस्ट है, एक दिन एक दिन एक दिन कोई एक दिन खुद की स्वयं
लेकिन बड़ी बात है योगेंद्र यादव जी को फ्रॉड, लेकिन हाँ ठीक है, हम तो मैं तो मानता ही योगेंद्र यादव ही है, फिल इन the blanks का आंसर।
पार्टी हो जाती है।
पार्टी होती है, पॉलिटिकल पार्टी है, हाँ मतलब जो आ, आ, आज क्लाइमेट एक्टिविस्ट है।
वो भंडारा लगता है ना सड़क के किनारे, कुछ लोग होते हैं हर भंडारे में खाते हैं।
तो क्या होता है, इन लोगों ने कल्पना की थी कि कांग्रेस मर जाए, इनके शब्द है कांग्रेस
हम्म।
योगेंद्र यादव ने बोला था कांग्रेस को मर जाना चाहिए।
मर जाए, कांग्रेस मर जाए, इनके शब्द है।
ये मैं आपको सही कह रहा हूं और मैं आपको बता रहा हूं, आप आप
ना बोला
अरे भाई तो वो आपको याद है, ये क्यों नहीं याद रख रहे हैं कि कांग्रेस की सुनामी है?
आप मुझे आप मुझ पे यकीन, आप मुझे या, आप आप इस चीज को देखिए। हिमाचल चुनाव के पहले इन्हीं महाशय ने एक इंटरव्यू दिया था दैनिक को, मुझे याद नहीं जागरण या भास्कर, दोनों में से एक को दैनिक को इंटरव्यू दिया था। वहां कह रहे कांग्रेस हार रही है हिमाचल चुनाव, आपके कार्डर पे क्या असर होगा? हरियाणा में कह रहे कांग्रेस जीते। अच्छा फिर क्या होता है कि एक आध कोई चुनाव करेक्ट होता था तो बंद घड़ी भी दिन में दो बार सही होती है ना, वो तो बंद घड़ी भी दिन में दो बार सही होती है।
आपका कार्डर सुनता क्यों है उनकी?
कार्डर कहां सुनता है?
फिर
इनका कौन सा कार्डर है? ये ये मास लीडर, ये मास लीडर चले जाए
नेता सुनते हैं इसलिए काडर
अभी उन्होंने बोला ना कार्डर हमारा मायूस होगा, मैंने इसलिए कहा। तो
क्योंकि सोशल मीडिया पे वो फैल जाता है। और क्या होता है कि इनका सोशल मीडिया इकोसिस्टम ये सारे यूट्यूब वालों के साथ इतना स्ट्रांग हो गया है कि हम अपने ही झूठ में या अपने ही मॉरल डिफीट में हम यकीन करते हैं। अब देखिए इसी को बीजेपी को देख लो, हर एक पोल, हर एक exit poll, opinion poll, YouTuber वगैरह वगैरह, और चैनल ने भी कहा बीजेपी हारी, लेकिन बीजेपी लड़ी।
हम्म
हम हथियार रख देते, हम डिमोरलाइज हो जाते, या तो आपको लड़ना चाहिए।
इतना महत्वपूर्ण कांग्रेस के लिए किसने बनाया योगेंद्र यादव जी को? मैं मैं नाम लेके बोल रहा हूं।
ये एनएससी में थे भाई वो, तीस
एनएसी में,
नहीं वो नहीं थे।
इंपॉर्टेंट लोग थे उसमें, एनएससी में थे वो तो पूरी सरकार थी, वो सरकार थी पूरी एक।
नेशनल एडवाइजरी काउंसिल के मेंबर वो थे सोनिया जी के साथ। दूसरा किसान आंदोलन में आ, वो वो आगे आगे चल रहे थे।
कहते
वो यात्रा में चले,
रा,
पिच तैयार कर रहा था मैं।
राहुल जी की यात्रा में बहुत बार रहे वो।
राहुल गांधी जब किसान सभाएं करते हैं तो उसमें योगेंद्र यादव मॉडरेटर होते हैं।
हाँ हम्म
वो राहुल गांधी जी के बगल में बैठकर बताते हैं कि यहां ये फसल लगती है, यहां ये फसल लगती है, अब इनसे ये बात कीजिए, इनसे ये बात कीजिए।
देखिए
तो ये एक्सेस और ये इंपॉर्टेंस तो राहुल गांधी ने दी है भाई उनको।
देखिए बात है कि हमें ज़मीनी कार्यकर्ताओं से मिलना होगा। ज़मीन पे बिल्कुल जो दलित, ओबीसी, मुस्लिम नेता, महिला नेता, ब्राह्मण नेता है, उनसे मिलना होता। कांग्रेस का कोर वोटर था ब्राह्मण, दलित, मुसलमान, ये कांग्रेस का कोर वोटर हुआ करता था। आपको उनसे मिलना होगा, उनसे बात करनी होगी, उनके घर पे जाके सीखना होगा। बाकी ये सब जो लोग एक्सेंट में बात करते हैं वाइन और चीज़ के ऊपर और फिर कहते हैं कि नहीं आपको इंग्लिश नहीं सीखनी है, सिर्फ एक ही भाषा में बोलना है, ऐसे लोगों से ऐसे नहीं, ये बात, ये भी हुआ है,
ये नया वाला, ये किनकी बात
ये थोड़ा
ये भी हुआ।
है?
लेकिन मैं आपको, लेकिन मैं आपको एक चीज बताता हूँ,
समझ नहीं पा, थोड़ा ये टफ
इंग्लिश
लेकिन
क्विज है तहजीब,
इंग्लिश
लेकिन एक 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 चीज में
तहजीब
एक्सेंट में वाइन एंड चीज वाले।
एक, एक लेकिन मैं आपको एक और चीज, एक चीज, एक चीज और मैं बता दूं आपके,
तहजीब ये क्विज थोड़ी टफ है। अरे आप क्विज बाकी तो मैं सॉल्व कर गया क्विज आपकी, ये क्विज थोड़ी टफ है, ये वाइन चीज वाला कौन है?
जो भी है अपने सोशल गैदरिंग में, अपने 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 सोशल गैदरिंग में बैठते, चीज खाते होते, कहते ये नहीं, ये सही नहीं, इनसे ये अपने अपने लैपटॉप आईपैड पे इससे छोड़िए, अब जमीन पे आइए।
थोड़े क्लू और दो, थोड़ा क्लू और दो। चलो तो मिल जाएगा, ढूंढना पड़ेगा थोड़ा।
मैं आपको बता दूं,
समझा समझा समझा
समझ गए?
अब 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 आप देखिए, अब
समझ गया।
अच्छा मैं नहीं समझा।
ये एक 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 ये सारी जो
क्या अरे बस, बस, एक बस एक मिनट, क्या पीछे से मेरे जितने लंबे बाल हैं?
अब मैं अब आप देखिए एक वकील, अब अब
है या ना? हाँ या ना?
नहीं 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 नहीं
मैं आजकल
हाँ या ना?
नहीं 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 नहीं
आजकल आजकल आजकल
पहले हाँ या ना?
नहीं नहीं
आजकल आजकल एक आजकल एक आजकल एक वकील साहब भी है, आजकल एक वकील साहब भी है, वो भी बहुत सारे पीआईएल डालते थे, ये डालते थे, वो डालते थे, वकील साहब भी है, वो भी बीजेपी के अगेंस्ट थे, वो किसी पॉलिटिकल पार्टी में थे, उनको किसी ने निकाल दिया पार्टी से।
<laughs> समझ गए, अब समझ गए।
वो वकील साहब गए थे टू जी में, वो वो वकील
प्रशांत भूषण, प्रशांत भूषण।
प्रशांत
वो वकील साहब गए थे टू जी में सरकार के अगेंस्ट। क्या क्या शब्दों का प्रयोग उनके पिताजी और उन्होंने सोनिया जी के लिए नहीं किया है।
टू में पिटिशनर कौन थे? टू में कोर्ट ने कहा देर इज़ नो ऑफेंस. जज को मैं वर्बैटम कोट करता हूँ, जज कहते हैं मैं बैठा कहां है एविडेंस। सुप्रीम कोर्ट जाके पीआईएल डाले थे फर्स्ट,
भाई ये बताइए कि ये बात नहीं राहुल गांधी को क्यों नहीं पता है?
और टू जी पे सरकार गई आपकी।
जो बात आपको पता है।
कोल पे क्या क्या गालियां उन्होंने नहीं दिए, सोनिया जी को क्या क्या नहीं कहा उन्होंने सोनिया जी को। वो लोग जो कोर्ट गए कांग्रेस के खिलाफ ये सीएजी रिपोर्ट्स लेकर, क्या था उस रिपोर्ट में? परसेप्शनल लॉस, या तो लॉस होता है तो नहीं होता है, या तो आप प्रेग्नेंट होती हो या नहीं होता है, परसेप्शनल कुछ नहीं होता है। ये कौन था, था नोशनल लॉस। ये नोशनल लॉस लेके जो सुप्रीम कोर्ट गए थे वो लोग आज हिमायती है सरकार के इनकी वजह से। वो गए थे सुप्रीम कोर्ट, जहां पे सुप्रीम कोर्ट का फटकार मिला, सारे लाइसेंसेस कैंसिल हुए थे, वो लोग बताएंगे। वरना इसके पहले कौन सा टू जी का मामला था?
हम्म। नहीं तो अब तो या तो राहुल जी बहुत फॉरगिविंग है, बहुत उनको फर्क नहीं पड़ता, चलो यार किसी ने कुछ भी बोला हो मेरे लिए, मेरे परिवार के लिए, या उन, उनको या ना, उनको
या नाड़ी है, या नाड़ी है,
नहीं नहीं
या नाड़ी कह सकते हैं।
सच में मालूम नहीं है, उनको पता नहीं लगता।
नहीं, उनका दिल बड़ा है, उनका हृदय बड़ा है, वो वो सोचते हैं कि सबको साथ में लेकर चलना चाहिए, वो एक्चुअल में भारत को जोड़ना चाहते हैं और उनका दिल भी।
नहीं नहीं नहीं, ठीक है, सबको साथ लेकर चलना चाहिए, अच्छी बात है, लेकिन किन लोगों को ये पहचान तो होनी चाहिए ना।
हाँ हाँ, ये
ये हमारा नुकसान कर रहे हैं, फायदा कर रहे हैं, हमको आगे बढ़ा रहे हैं या हमारी टांग खींच रहे हैं?
ये नहीं, कल उन्होंने एक अच्छा स्टेटमेंट दिया, नहीं परसों उन्होंने कहा कि नेताओं ने खुद को ऊपर रखा है, तो ये चीज अच्छी चीज है, ये उन्होंने ही कहा है और अब इस पे होना चाहिए, कमेटी की जो रिपोर्ट आएगी ये रिपोर्ट पब्लिक भी होना चाहिए। और
कुछ होगा सर इस रिपोर्ट में?
अभी तक तो नहीं हुआ है। एक एंटनी की रिपोर्ट पर क्या हुआ आपको कुछ पता है? किसी को पता है? आपको पता है क्या हुआ उसमें?
नहीं, थोड़ा हुआ था मंदिर रन शुरू हो गया था उसके बाद थोड़ा,
<laughs> तो
हाँ, टेम, टेम्पल रन उसके बाद शुरू हुआ था।
वहाँ मंदिर टेम्पल टेम्पल घूमने लगे थे थोड़ा।
तो किसी कम, ये कमेटियां बनती हैं कि ये मामला शांत हो जाए, मुद्दे को जो गर्मी है उसकी गर्मी निकल जाए, इसलिए कमेटी बनाई जाती है। आप कुछ बोलेंगे, मतलब आपसे, मतलब कोई कार्यकर्ता अगर बोलेगा या नेता बोलेगा कमेटी बना दी है उसकी रिपोर्ट आने दीजिए, तो आप भी कहेंगे हाँ भाई ये तो अच्छी बात है, कमेटी बना दी है, जांच हो रही है, जो दोषी होगा उसको कोई सजा तो मिलेगी ही, और तब तक अगला चुनाव आ जाएगा तो अगली कमेटी बन जाएगी।
हम्म।
तो ये
अरे सर, अब लोग ज़्यादातर लोग राहुल गांधी को इस जिम्मेदार मान रहे हैं इस कम से कम इस हार के लिए। आ, लेकिन ये बात तो ठीक है ना, बीजेपी भी तो चुनाव हारती है ना कहीं। इसका मतलब ये तो नहीं कि राहुल प्रधानमंत्री या अमित शाह जी उनका कोई पॉलिटिकल अक्यूमन कम हो गया है। भाई राहुल, आपको काम तो डेलीगेट करना ही पड़ेगा ना, किसी दूसरे को तो जिम्मेदारी देनी पड़ेगी ना। चुनाव में हर चीज तो आप खुद नहीं करेंगे। तो राहुल गांधी से अपेक्षा करना कि उनको सब कुछ पता हो, कहीं कोई गलती ना हो, ये प्रैक्टिकल है?
नहीं नहीं, किसी के साथ ये प्रैक्टिकल नहीं है कि उनको सब कुछ, किसी नेता को सब कुछ पता हो, हर विषय की जानकारी हो, ऐसा नहीं होता।
हम्म
लेकिन नेता इसके लिए किन लोगों को चुनता है, किनकी मदद लेता है, किनकी सलाह लेता है, ये इंपॉर्टेंट होता है।
हम्म
यहां नेता की समझ आपके सामने आती है कि किन लोगों की सलाह लेनी है और किन की नहीं लेनी है। ये फैसला नेता का होता है, ये कोई बता नहीं सकता, ये नहीं कह सकता कि इनकी बात सुनिए इनकी मत सुनिए।
नेता सुनता है बात, उसके बाद दो बार, तीन बार, चार बार के बाद फिर ऐसे करता है कि नहीं इस आदमी की बात नहीं सुननी है, इसने हर बार जो है गलत सलाह दी। लेकिन आप गलत सलाह वाले की ही लगातार सुनते रहेंगे तो फिर आप पर सवाल उठेगा।
ये राहुल गांधी के साथ हो रहा है। लोग ये कहते हैं, मैं अब ये तो अब ये बिल्कुल वैसे मतलब जो अब चर्चाएं चलती हैं वो इसके पीछे कोई आधार है मेरे पास तो नहीं है, लेकिन मैं बात कर रहा हूँ कि भाई गांधी फैमिली भूपेंद्र सिंह हुड्डा को नाराज नहीं करना चाहती या नहीं कर सकती, इसीलिए भूपेंद्र सिंह हुड्डा जो चाहते हैं करवा लेते हैं गांधी से,
पिछली बार कहते हैं थोड़ा नाराज हुआ,
उनको नाराज करना अफोर्ड नहीं कर सकती, ये
अफोर्ड
अफोर्ड नहीं कर सकते
कहा जाता है कि हरियाणा में कांग्रेस का मतलब भूपेंद्र सिंह
नहीं कर सकती जी।
भूपेंद्र सिंह हुड्डा।
हुड्डा, और जिस तरह से उन्होंने 10 साल पीसीसी चलाई, सरकार चलाई, उसको छोड़ दीजिए, उसके बाद हारने के बाद जिस तरह से पीसीसी चलाई, उससे ये ये जो परसेप्शन है ये और मजबूत हुआ और उसको दूर करने की कोई कोशिश नहीं हुई और चुनाव में इसका नुकसान हुआ।
हम्म बल्कि और चुनाव में तो वो एक तरीके से सीमेंट हो गया भैया, जब आपने सारी जिम्मेदारी उन्हीं के ऊपर छोड़ दी। टिकट ही होती है ना मेन चीज, कौन लड़ेगा,
हाँ
टिकट ही मेन चीज़ है और क्या,
वो अगर सारे उनके लॉयलिस्ट थे तो ये तो बात हम्म
टिकट के बाद तो कुछ नहीं बचता। और kumari selja मंच मंच जाके बोलती रही, मतलब मंच मतलब वो अपने इंटरव्यूज में बुला बुला के बोलती रही वो।
वो एक बात तो दो
भाई, कुमारी शैलजा यहीं दिल्ली में बैठी हैं, हरियाणा चुनाव का मैनिफेस्टो जारी हो रहा है यहीं दिल्ली हेडक्वार्टर में कांग्रेस के, और वो बुलाया नहीं गया या गई नहीं, जो भी हो, लेकिन वो मौजूद नहीं थी, ये तो सच्चाई है।
बुलाया नहीं गया। एक बात उन्होंने तीन चार बात बोली, आप लोगों ने गौर नहीं किया। उन्होंने कहा राहुल जी ने बहुत, राहुल जी ने माहौल बना दिया था हरियाणा में जीत के बाद।
देखो वो तो तहसीन को कहना ही पड़ेगा।
बनाया था राहुल जी ने माहौल, राहुल जी ने भारत जोड़ो के समय
<laughs> जो बड़ा नेता, जो बड़ा
एक मिनट, एक
माहौल बनाया था।
नेता है, जो बड़ा नेता है, देखो उसका तो ढोल पीटना ही पड़ेगा कैसे भी कि राहुल जी ने माहौल बनाया।
नहीं देखिए, मैं पार्टी में नहीं हूँ।
कल रे कल जब जब अजय कैप्टन यादव भी आए थे वो सब कुछ बोल गए, लेकिन वो राहुल पे जैसे आपने टच करा तो उससे तो बचे गए। जब तक राहुल जी नेता है उतना लेगा तो फिर वो पार्टी से बाहर भी हो जाएगा या फिर तहसीन इधर सर्किल से बाहर हो जाएंगे।
नहीं नहीं, कैप्टन यादव जी, मैं उनकी, मैं कैप्टन यादव जी की बहुत आदर करता हूँ, बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ उनकी, लेकिन क्या है,
अब वो तो कह रहे हैं उनके हिसाब से मतलब ओबीसी के चेयरमैन है वो, उनकी उनकी सुनी नहीं जाती, वो मिल नहीं पाते हैं। अब ओबीसी ओबीसी करते हैं, जात जात करते हैं, लेकिन उनकी सुनी नहीं गई, तो ये तो मामला ठीक नहीं है।
नहीं मैं देखो मैं पार्टी में नहीं हूँ, मैं कोई पार्टी का मेंबर नहीं हूँ, मैं उसका कोई मेंबरान नहीं हूँ, तो ऐसे नहीं कि मैं देश का मेंबर हूँ, मैं देश का मेंबर हूँ, मैं मैं देश का मेंबर हूँ, लेकिन मैं चाहता हूँ कि कांग्रेस जीते।
आप तो फैमिली के मेंबर हैं, मतलब आपकी एक्सेस तो वहां तक है जहां तक किसी की नहीं है।
इसमें there is no two ways about it. मैं राजनीतिक विश्लेषक, मैं बिल्कुल कहता हूँ मैं कोई न्यूट्रल नहीं हूँ, मैं प्रो कांग्रेस हूँ, मैं एंटी बीजेपी हूँ, हंड्रेड परसेंट हूँ। There is no if and but in my politics. तो अगर मैं चाहता हूँ कि जिस पार्टी को मैं वोट देता हूँ वो जीते, और मुझे मौका मिला है कि मुझे कैमरा मिलता है, मुझे मौका मिलता है, मेरी बातों को गंभीरता से ली जाती, तो मैं सच्चाई बताऊं, चाहे वो अपने दोस्तों को, चाहे फिर आपके माध्यम से देश के आवाम को हो या कांग्रेस के वोटर्स को, ये सच्चाई।
तो एक तो आपकी क्या सलाह रहने वाली है कांग्रेस को अब, क्योंकि अब महाराष्ट्र का इलेक्शन आ गया सामने।
महाराष्ट्र के इलेक्शन में नंबर वन कांग्रेस को ये याद रखना चाहिए कि वो बहुत पावरफुल पार्टी है महाराष्ट्र के अंदर, बहुत ज्यादा पावरफुल पार्टी है।
मतलब शिवसेना का पत्ता गया।
और ये चीज भी कांग्रेस को याद रखना चाहिए कि अपनी अस्मिता पर कोई बार्गेनिंग ना हो। देखिए, इसमें एक चीज आपको देखनी होगी, रीजनल पार्टीज जब भी ग्रो करती है वो कांग्रेस के वोट को खत्म करते ग्रो करती है, चाहे आम आदमी पार्टी चाहे कोई भी पार्टी हो। बट बीजेपी जब ग्रो करती है वो रीजनल पार्टी थोड़ी सी वीक हो जाती है जब बीजेपी ग्रो करती है। तो रीजनल पार्टीज को अकोमोडेट करना, और राहुल जी बहुत अकोमोडेट करते हैं, वो जरूरी है, लेकिन not at the cost of आपके कार्यकर्ता। अब हरियाणा में क्या होगा, पंद्रह साल आप पावर के बाहर रहेंगे, आपका ऑर्डिनरी कार्यकर्ता कहाँ जाएगा? सोचिए इस चीज। लास्ट जो गांधी जी एक अलग कॉन्टेक्स्ट में कह, कहते थे, लास्ट मैन स्टैंडिंग, आपका जो आखिरी व्यक्ति उसके बारे में सोचो, वैसे ही लीडरशिप को लास्ट कार्यकर्ता के बारे में सोचना चाहिए। दूसरी चीज, पॉलिटिक्स की दुनिया सोशल मीडिया की दुनिया नहीं है।
हम्म।
सोशल मीडिया बेहद जरूरी है, बेहद जरूरी है, लेकिन ये सारे जो यूट्यूब पे जो पहले पत्रकार रहे थे, आजकल उनका यूट्यूब पे चैनल चल रहा है, प्लीज इनको गंभीरता से मत लीजिए।
मत लीजिए। अरे बाबा रे,
मैं बहुत मुझे नहीं पता सुनी जाती कि नहीं, लेकिन ये अपना खुद का प्रोपागेंडा बिलीव करते हैं और वो उसको मत आप उस पर आप यकीन मत कीजिए।
इनकी इनकी ज्यादा सुनी जाती है क्या पार्टी में?
देखिए, हकीकत और जमीनी हकीकत में बहुत फर्क है।
तो किस पर यकीन करें? जो जिनको नहीं, जिनको आपने ज़िम्मेदारी दी है उन पर यकीन ना करें।
जमीन पर जो आखिरी आपका कार्यकर्ता है, जो आपका जो आपका कांग्रेस का झंडा उठा रहा है, जो डंडा खा रहा है, जो आपके लिए जेल में जा रहा है,
आप कह रहे हैं कि आखिरी कार्यकर्ता की सुननी चाहिए, मतलब आप ये भी कह रहे हैं कि सुनी नहीं जा रही है।
बिल्कुल उसको एक्सेस होना चाहिए। मैं ये कह रहा हूं कि जैसे कैप्टन अजय यादव जी एक बड़े नेता है, ओबीसी चेहरा है, जैसे उनको एक्सेस मिलना चाहिए,
बिल्कुल
हाँ, वही बात है, वही बात है, ठीक है।
बिल्कुल उनको मिलना चाहिए एक्सेस।
अब देखते हैं महाराष्ट्र के चुनाव में आपकी नसीहतें जो है वो सुनी गई कि नहीं सुनी गई, नतीजों के दिन उस पर भी बात हो जाएगी।
एक लास्ट नसीहत,
हाँ,
हरियाणा
देने में कोई हर्ज नहीं है, पता नहीं लेने वाला ले रहा है कि नहीं ले रहा है।
हरियाणा तीन साइड से दिल्ली से घिरा हुआ है और चौथी साइड लैंड लॉक्ड है और एक एस्पिरेशनल स्टेट है। वहां पर अगर हम इंडस्ट्रियलिस्ट को अटैक करेंगे, देखिए एस्पिरेशन लोगों के बदल गए। हमें एक होता है हम अटैक कर रहे हैं किसी को, दूसरा होता है हम सोल्यूशन क्या दे रहे हैं। मेरी ये नसीहत है, अब हमारे पास तेलंगाना है, कर्नाटका है, क्यों ना एआई की एक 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 एआई की मिनिस्ट्री सेपरेट बनाई जाए जो देश के लिए एक मॉडल। देखिए, जब मोदी जी प्रधानमंत्री बने उन्होंने गुजरात मॉडल दिया, आप उसे इत्तेफाक रखो ना रखो अलग बात है, क्यों ना एक राहुल मॉडल भी हो देश के सामने, तो देश उसको चुने 2029 में, उसमें एआई का एक सेपरेट मिनिस्ट्री हो। सोचिए तेलंगाना में एआई की मिनिस्ट्री, वो एआई की पॉलिसीज बनती हो।
आपके पहले वाली सलाह तो मान लें, वो इंडस्ट्रीज को ना अटैक करने वाली, वो तो सीधे राहुल जी के लिए थी ना।
नहीं, वो तो पूरे देश के लिए बहुत गलत है, ये मेरे ख्याल से ट्रेंड ही बहुत गलत है।
नहीं नहीं, उसमें मोदी जी ने भी तो किया था लोकसभा में, और मोदी जी ने भी तो किया था,
विदेशों में विदेशों में विदेशों में लोग खड़े होते हैं, चाइना अपने इंडस्ट्री के पीछे खड़ी होती है, अमेरिका खड़ी होती है, हमारे अदानी अंबानी को गाली देती है, लाखों लोगों को नौकरी दे रहे हैं वो लोग।
मोदी जी ने भी किया था, मोदी जी ने भी किया था लोकसभा में।
नहीं, मोदी जी गलत करें तो राहुल गांधी भी गलत करें।
नहीं नहीं, मैं कह रहा हूं कि ये अब अभी हमें लोगों को हम जॉब्स
चले क्या,
भाई
कैसे देंगे?
ठीक, अब ये देखते हैं ना कि क्या होता है, ये सब बातें जो है सुनी भी जा रही हैं या क्या नहीं सुनी जा रही हैं, या सर वो क्या एक्सप्रेशन है, नक्कार खाने में तूती, नक तूती की आवाज, उतना ही भर रह जाने वाला है।
तूती की आवाज।
बहुत शुक्रिया तहसीन पूनावाला, आप प्रोग्राम है हमारे, बहुत शुक्रिया प्रदीप जी, बहुत धन्यवाद आपका, शांतनु बहुत शुक्रिया आपका।
Thank you भाई।
आप देख रहे थे आपका प्रोग्राम Coffee Par Kurukshetra, फिर होती है मुलाकात आपसे जल्द। आज बस इतना ही।